दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल 100% selection में। तो दोस्तों कैसे हैं आप? आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों यहाँ देखिएगा, आज हम प्रथम सिद्धांत प्रथम सिद्धांत से अवकलन ज्ञात करने वाले हैं। तो दोस्तों अगर f x is equal to sine x दे दिया जाए और कह दिया जाए कि प्रथम सिद्धांत से इसका अवकलन ज्ञात कीजिए, तो किस तरह उसका हम अवकलन करते हैं। अगर हम इस वाले इस x में h जोड़ दें, जिस तरह से हमने यहाँ जोड़ा है, तो हमें इस वाले x में भी h जोड़ना पड़ेगा, ठीक है। तो f x plus h is equal to sine x plus h, ठीक है। और उसके बाद हमें एक फॉर्मूला याद रखना है, d d x sine x limit h tend to zero. बस यहाँ से यहाँ तक ये फॉर्मूला है, ठीक है। Limit h tend to zero f x plus h minus f x upon h, ठीक है, ठीक है जी। तो दोस्तों अगला स्टेप इसका यहाँ पर यह आता है इज इक्वल टू, अब यहाँ देखिए इस एफ एक्स प्लस एच की जगह, एफ एक्स प्लस एच की जगह साइन एक्स प्लस एच, ठीक है जी। तो साइन एक्स प्लस एच, ठीक है, ठीक है जी। अब एफ एक्स की जगह साइन एक्स माइनस के साइन एक्स। अब यहाँ देखिएगा दोस्तों, sine C minus sine D, sine C minus sine D वाला फॉर्मूला हमने यहाँ यूज़ किया, two cos C plus D upon two into sine C minus D upon two, क्योंकि sine C plus sine D का, sine C minus sine D का फॉर्मूला होता है two cos C plus D upon two into sine C minus D upon two upon h, अब हमारा चलता ही रहेगा, ठीक है। तो दोस्तों आगे देखिएगा, आगे कहा गया है कि d d x sine x limit h tend to zero two cos ये वाला एक्स और ये वाला x two x plus h by two sine h by two, क्योंकि ये वाला एक्स से एक्स कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब हमने यहाँ पर क्या काम किया, टू से मल्टीप्लाई यहाँ की ये वाली और टू से नीचे की, कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि अगर काटेंगे तो एच ही आ जाएगा। तो टू से मल्टीप्लाई इसलिए की ताकि ये वाला टू कैंसिल हो जाए और ये एच बाई टू इस साइन एच बाई टू के नीचे चला जाए, ठीक है। तो यहाँ देखिएगा दोस्तों, d d x sine x limit h tend to zero cos two x plus h by two sine h by two into sine h by two upon h by two, इसका मान वन होता है, आप हमेशा इसको याद रखेंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ देखिएगा, d d x sine x limit h tend to zero cos two x plus h by two, इसका मान वन होता है तो इसका मान हमने वन रख दिया है, ठीक है। अब हम ये यानी एच की जगह हम ज़ीरो पुट करते हैं, यानी एच जो है वो ज़ीरो की तरफ जा रहा है, ज़ीरो की तरफ डायरेक्शन है उसकी, ठीक है। तो एच की जगह जैसे ही हम यहाँ पर ज़ीरो रखेंगे तो ये ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है, यानी ख़त्म हो जाएगा। टू एक्स अपॉन टू बचेगा, इस टू से ये वाला टू कैंसिल, बचेगा कॉस एक्स।
तो क्या sine d d x sine x is equal to cos x नहीं होता? अरे सर बिल्कुल होता है। सर ज़रा हमारे समझ नहीं आया, एक दफ़े और एक्सप्लेन कर दीजिए। तो दोस्तों आइए एक दफ़े और मैं इसको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो दोस्तों हमसे कहा गया है कि प्रथम सिद्धांत के अनुसार अवकलन कीजिए साइन एक्स का, ठीक है। तो f x is equal to sine x, अगर हम इसमें एच जोड़ते हैं तो इसमें भी हमें एच जोड़ना पड़ेगा, तो f x plus h is equal to sine x plus h, ठीक है। उसके बाद में d d x sine x, यहाँ से यहाँ तक इसका फॉर्मूला होता है, ठीक है। फॉर्मूला मतलब limit h tend to zero f x plus h minus f x by h, ठीक है। इस एक्स प्लस एच की जगह साइन ये है, माइनस बीच में, और एफ एक्स की जगह साइन एक्स, तो sine c minus sine d two cos c plus d upon two into sine c minus d upon two upon h चलता ही रहेगा, ठीक है। उसके बाद में हमारा ये वाला एक्स ये वाला एक्स टू एक्स हो जाएगा। उसके पश्चात हमने क्या काम किया, two x plus h by two into sine h by two, two से मल्टीप्लाई यहाँ की, टू से यहाँ मल्टीप्लाई यहाँ की, ऐसा इसलिए किया ताकि हमारा ये वाला एच बाई टू इस साइन एच बाई टू के अपॉन में चला जाए, ठीक है, और ये वाले टू से ये वाला टू कैंसिल हो जाए, ठीक है। तो cos two x plus h by two into sine h by two upon h by two, इसका मान हमारा वन होता है, आप हमेशा याद रखेंगे, ठीक है। तो cos two x plus h by two into one, और इसका मान अगर हम इसकी लिमिट को अगर हम भरे अब एच की, एच की वैल्यू को रखें तो यहाँ ज़ीरो हो जाएगा, जब ज़ीरो हो जाएगा यानी ख़त्म ही हो जाएगा, इस टू से ये टू कैंसिल यानी कॉस एक्स, तो d d x sine x is equal to cos x. I hope ये क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा। तो दोस्तों अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि मैं जो भी वीडियो को अपलोड करूं उस वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तक पहुंच सके। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो गुड बाय।